इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे करें ओर स्कॉलर एम में और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि डोकुमेंट को कैसे अपलोड करना कि आपका भी के वाइसी वेरिविकेशन जल्द से जल्द हो जाएंगा इसके उपर पहले से एक वीडियो बना चुका हूं और मैं इसके फिर से बना रहा हूं जिसमें मैं आपको स्टब बाई स्टब बताऊंगा कि वैसी वेरिफिकेशन कैसे काना है तो चलो बिना देल के शुरुआख करते हैं और इसको अपन हो चुका है इसके क्लिक करते हैं इसे क्लिक कंटीनि आप देख सकते हैं मैंने दो आईडी प्रूफ को कर दिया पहले से ही सकस्कूली अप्लोड़े डियू टू प्राइवसी क्योंकि यह मैं आपको शो नहीं कर सकता हूं नहीं तो मैं आपको जरूर शो कर सकता था आईडी है इसलिए आधार काड भी डाल स सकते हैं आप इसमें मैं आपको यह दिखा देता है स्कूल आईडी कार्ट कासे डालना है इस पर क्लिक कर सकते हैं मैंने पहले से फोटो भीच रख किया तो इससे सेलेक्ट करते हैं कि नटर्ट लोग चल रहा है कि यह देख सकते हैं आचुका है अब इसे क्या करना है को प्रोप करना इसमें थोड़ा भी साइड किनारे खाली न रह जाए अब देख सकते हैं मैंने फूर अच्छे से फेक्रोप कर दिया तो इसे क्रोप करते हैं कि मैंने क्लिक कर दिया देखते हैं सकते हैं सक्सेस्फुली अप्लोड़िट हो रहा है अप्लोडिंग में थोड़ा अप्लोडिंग ले रहा है देखते हैं प्राइब देख सकते इस पूल आइडी कार्ड सबस्क्राइब हो चुका है तो ऐसी हमें फोटो को भी अपलोड करना है और इससे अपलोड करने के बाद आपको कुणनी करना है कि एक दो दिन वेट करना है जिसके बाद आपको खुदी के भी वेरिफिकेशन हो जाएगा और एक-दो दिन कि ओर तो प्लिस कमेंट करना ना भूलिए झो उर पत्षा करना जो भी आपको फोटो डालने वो प्रॉप अच्छे करना है और जो आप इसके अंदर डोक्यूमेंट के अंदर इस लास्ट आले में फोटो करेंगे वह आपके खुद की फोटो होनी चाहिए जिससे क्या आप क्यूज देने तो अगर आपको कोई भी कोश्चन हो तो कमेंट का ना ना भूलिए आज के लिए बस इतना ही धन्यवाल थैंक्स वर वचिंग वीडियो